Welcome back to my channel. आज मैं आपको लेकर के आया हूँ आपके लिए बहुत ही अच्छे और फ़ायदेमंद दो Medicine. दोस्तों, ऐसा है कि अक्सर लोगों के पेट में, लोगों के किडनी में स्टोन हो जा रहे हैं। तो स्टोन हो जाने पर वो काफ़ी पैसे एक्सपेंस कर रहे हैं, काफ़ी परेशान हो रहे हैं और फिर भी उनको सही इलाज नहीं मिल पा रहा है। और 10 लोगों के बहकावे में 10 डॉक्टर, 10 हॉस्पिटल बहुत जगह घूम रहे हैं, लेकिन वो सक्सेस नहीं कर पा रहे हैं, या बहुत लोग सक्सेस कर भी पा रहे हैं लेकिन काफ़ी पैसा लग जाने के बाद। दोस्तों, हमारे पास में फ़िलहाल होम्योपैथिक की दो Medicine है। एक का नाम है बर्बरिस और एक का नाम है क्लियर स्टोन। दोस्तों, ऐसा है कि ये बर्बरिस और क्लियर स्टोन सुबह, दोपहर, शाम आधे कप से भी थोड़ा सा कम पानी में 10-10 बूंद की तीन टाइम इसे लेना है। और इसके बाद मैं आपसे बताता हूँ कि आपको होने वाले किडनी स्टोन कुछ ही महीनों में, कुछ ही हफ्तों में छुटकारा मिल जाएगा। यदि छोटे-छोटे स्टोन है 5 एम एम के, 4 एम एम के, तो वो स्टोन तो आपको विद इन मंथ में समाप्त हो जाएंगे। लेकिन यदि आपको 13 एम एम का हो या 14 एम एम का हो, वो उसमें थोड़ा सा समय लगता है, लेकिन गारंटी है कि आपका ये दोनों Medicine से, दोनों होम्योपैथिक Medicine से वो ठीक हो जाएंगे। और इसके साथ साथ आपको लेने होंगे पत्थरचट्टा। एक पत्ता आता है जो कि जिसका नाम है पत्थरचट्टा। तो पत्थरचट्टा आपको अक्सर ही जो है ना वो मिल जाएंगे, जहाँ पेड़ पौधे मिलते हैं नर्सरी में, वहाँ पे मिल जाएंगे। वहाँ से आपको पत्थरचट्टा का 2-3 पत्ता डेली खाने हैं। वो थोड़ा सा तीखा लगेगा तो उसको हल्का सा चीनी के साथ मिला करके आपको लेने हैं। और इसके साथ साथ आपको जितने ही बीज वाली सब्जी है, जैसे टमाटर हो गए, बैगन हो गए, और इसके साथ आपको नहीं खाने हैं मलाई हो गए, घी हो गए, इन सारी चीज़ों को नहीं खाने हैं। तो दोस्तों, जिन किसी को भी स्टोन हो किडनी में, तो वो इस हमारे बर्बरिस और क्लियर स्टोन जो कि होम्योपैथिक Medicine पे अवेलेबल है, आप यूज कर सकते हैं। धन्यवाद। यदि आपको मेरा ये चैनल अच्छा लगा तो कृपया कर इसे मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें, ताकि मैं भविष्य में मैं आपको नए नए वीडियो और नए नए अपडेशन देता रहूं। फिर से मैं इसको मैं एक बार दिखा देता हूं, बर्बरिस और clear stone. Thank you.